Hello friends, my Himalayan embrace के Part 8 में आपका स्वागत है। खीरी कहता है कि अब मैं तुम्हारे लिए काम नहीं करूंगा। निका का स्टेप डैड उसके ऊपर गुस्सा होता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम इतनी आसानी से ये काम छोड़कर जा सकते हो। वो कहता है कि मैं तुम्हारी शादी अपनी बेटी से करवाऊंगा दामाद जी, लेकिन इसके लिए तुम्हें स्काई को ठिकाने लगाना होगा। तुम स्काई को ट्रैप करके बुलाओ। खीरी स्काई को मरवाने के लिए रेडी हो जाता है। निका का स्टेप डैड अपने आदमियों को उन दोनों को ही मार डालने का हुक्म देता है। स्काई खीरी से मिलने जाता है। खीरी स्काई से कहता है कि निका सिर्फ मेरी है। स्काई कहता है वो एक इंसान है, कोई सामान नहीं। स्काई खीरी से कहता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प करने दो, तो खीरी कहता है मुझे तुम्हारी हेल्प नहीं चाहिए। तो अचानक निका के स्टेप डैड के गुंडे उन लोगों के ऊपर गोलियां बरसाने लगते हैं। स्काई अपने साथ साथ खीरी की भी जान बचाता है। अब स्काई इतना स्मार्ट है तो वो सच्चाई जान जाता है। वो खीरी से कहता है कि तुम मुझे यहाँ मारने के लिए बुलाए थे, लेकिन वो सब तो तुम्हें भी मार रहे हैं। खीरी और स्काई दोनों ही बच निकलते हैं। खीरी पहुंचता है निका के स्टेप डैड के पास और वो कहता है कि तुमने मुझे भी मरवाने की कोशिश की। तो निका का स्टेप डैड झूठ बोलता है कि तुम्हारी शादी तो मैं अपनी बेटी से करवा रहा हूँ, फिर मैं तुम्हें क्यों मरवाऊंगा। वो अपनी बात को प्रूव करने के लिए खीरी के सामने ही अपने आदमी को मार डालता है। आगे खीरी निका से मिलता है और कहता है कि मैं तुम्हारे डैड के खिलाफ सबूत ले आऊंगा और बदले में मुझे तुम्हारा प्यार चाहिए। फ्रेंड्स, खीरी की मॉम उसे निका से मिलने से रोकती हैं और कहती हैं उसके साथ अपना घर बसाने का सपना छोड़ दो, लेकिन उनका आज्ञाकारी बेटा उनकी बात नहीं सुनता है। खीरी निका के स्टेप डैड के खिलाफ सबूत खोजता है। वो उनके खिलाफ वॉइस रिकॉर्डिंग भी ले लेता है जब वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग की बात करता है। आगे खीरी पुलिस को भी इन्फॉर्म कर देता है एक ह्यूमन ट्रैफिक में फंसे लोगों के ग्रुप के बारे में जिन्हें ले जाया जा रहा था। स्काई को जब ये बात पता चलती है कि पुलिस ने एक ट्रक को पकड़ा है तो वो समझ जाता है कि इसके पीछे खीरी का हाथ हो सकता है। वो खीरी के घर जाता है। स्काई देखता है कि उसकी मॉम पी के नीचे टल्ली पड़ी हुई है। स्काई अपनी मॉम के प्यार का एहसास पाने की कोशिश करता है। इधर निका को खीरी की चिंता होती है। वो कहती है कि तुम मेरे लिए इतना रिस्क उठा रहे हो। आगे स्काई निका से कहता है कि कितना अच्छा होता अगर मैं अभी तुम्हारा और तुम्हारी मॉम का ख्याल रख पाता। निका कहती है कि तुम ऑलरेडी हम लोगों के लिए इतना कुछ कर रहे हो। वो दोनों फाइनली किस करते हैं और एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। इधर निका का स्टेप डैड खीरी को अपने खिलाफ छानबीन करते हुए रंगे हाथों पकड़ लेता है। वो कहता है कि तुम मुझे धोखा देने जा रहे थे। उसके बाद वो खीरी को उसके हाथों हुए बच्चे के मर्डर का वीडियो दिखाकर उसे ब्लैकमेल करता है। खीरी उसके इशारों पे चलने के लिए तैयार हो जाता है। बदले में वो निका की शादी उससे करवाने की डील करता है। आगे निका का स्टेप डैड उसकी मॉम से कहता है ये सारी प्रॉपर्टी और घर मेरे नाम हो गया है और अब तुम्हें मेरे इशारे पे ही चलना होगा। आगे निका स्काई के साथ अपने मॉम के घर पहुंचती है, जहां उसके डैड ये अनाउंस करते हैं कि वो और उसकी मॉम निका और खीरी की मैरिज करवा रहे हैं। निका ये सुनकर शॉक्ड होती है।
स्काई उसकी मॉम से कहता है कि आपको डर से किसी का भी ऑर्डर फॉलो करने की जरूरत नहीं है। उसकी मॉम कहती है कि ये मेरा अपना फैसला है और वो स्काई को दफा हो जाने के लिए कहती हैं। अकेले में निका की मॉम उसे सब कुछ बता देती हैं और कहती हैं कि तुम्हें अपनी डैड की बात मानते हुए खीरी से फिलहाल मैरिज करनी होगी और इस बीच में मैं लॉयर से बात करके कोई रास्ता निकालूंगी। निका कहती है कि मैं खीरी से मैरिज नहीं कर सकती हूँ, तो उसकी मॉम कहती है कि हमारी जिंदगी के लिए ये करना जरूरी है। इधर स्काई खीरी से कहता है कि तुम उस लड़की से शादी क्यों कर रहे हो जो तुमसे प्यार ही नहीं करती है। खीरी कहता है कि वो मुझसे एक बार फिर से प्यार करने लगेगी। वो स्काई से कहता है कि जो कुछ भी तुम्हारा था आज मेरा हो गया है। तभी वहाँ पर निका आती है और वो खीरी से कहती है कि स्काई हमेशा तुम्हारा भला ही चाहता है। खीरी बता देता है कि स्काई भी एक माफिया लीडर का ही बेटा है। निका ये जानकर शॉक्ड होती है और स्काई से पूछती है क्या ये सच है। स्काई कहता है कि मेरी फैमिली चाहे जो भी करती हो लेकिन उसका मेरे प्यार से कोई भी लेना देना नहीं है। निका उसके ऊपर गुस्सा होकर कहती है कि तुम ये सच्चाई मुझसे कब तक छुपाने वाले थे। स्काई कहता है कि मैं ये सच्चाई छुपाने वाला नहीं था, बस सही समय का वेट कर रहा था। निका जाने के लिए कहती है तो स्काई दुखी होकर वहाँ से जाता है। खीरी निका को उसके पीछे जाने से रोक लेता है। निका खीरी से कहती है कि अब तुम्हारे और मेरे बीच प्यार नहीं हो सकता है। तो उधर स्काई दुखी रहता है, इधर निका दुखी रहती है। आगे निका स्काई से मिलने जाती है। स्काई निका से कहता है कि हमारे प्यार पे भरोसा रखो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। निका कहती है कि तुम खीरी को पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो गलत काम कर रहा था, लेकिन तुम भी तो वैसा ही काम करते हो। खैर स्काई निका को मनाने की कोशिश करता है लेकिन निका वहाँ से चली आती है और लो एक बार फिर से निका पलटी मारकर खीरी से ही मैरिज करने जाती है। खीरी भी इस बार अपने पैसों का इस्तेमाल करके शादी की तैयारियां जोरों शोरों पे करता है। तो निका कहती है कि मुझे इसकी जरूरत नहीं है। खीरी कहता है कि मुझे तुमको और तुम्हारी मॉम को प्रोटेक्ट करना है। तो निका कहती है क्या तुम मेरे डैड की तरह मुझे धमकी दे रहे हो? तो खीरी कहता है नहीं, मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ। निका कहती है कि तुम प्यार के लिए ये सब कुछ क्यों कर रहे हो? खीरी कहता है क्योंकि प्यार ही मेरे लिए सब कुछ है। निका कहती है न ही वेडिंग सेरेमनी होगी और न ही मैरिज सर्टिफिकेट की रजिस्ट्री, हम अलग अलग ही रहेंगे। तो खीरी कहता है नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, तुम्हारे स्टेप डैड को शक हो जाएगा। तो खीरी एक बार फिर से हिमालय इन द स्काई के वेब पेज पे मोटिवेशन वाली बात लिखता है और निका उसे पढ़कर खुश होती है, लेकिन तभी वो अटैच इमेज को देखकर उसे पहचान जाती है और वो जान जाती है कि इस वेब पेज का एडमिन खीरी है। निका दुखी होकर खीरी से झगड़ा करती है कि एक तरफ तुम अच्छे बनते हो और दूसरी तरफ हमेशा मुझसे झूठ ही बोलते हो। तो खीरी की मॉम को भी पता चलता है कि उनका बेटा निका से मैरिज करने जा रहा है। वो शॉक्ड होती है और नहीं चाहती है कि ऐसा हो। वो बार बार खीरी को समझाने की कोशिश करती है कि वो निका से मैरिज न करे, लेकिन खीरी नहीं मानता है।
तो फ्रेंड्स, इधर निका का वो दोस्त जिस बेचारे को खीरी ने बुरी तरीके से पीट कर ये पता किया था कि निका स्काई के साथ इंडिया गई है, वो फाइनली हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर वापस आता है। निका उससे पूछती है कि क्या तुम्हें याद है तुम्हारे ऊपर किसने अटैक किया था, तो उसे याद नहीं रहता है। खीरी दूर से ही उसको देखकर डर जाता है कि ये कहीं सबको सच्चाई न बता दे। आगे निका का स्टेप डैड खीरी को सजेस्ट करता है कि अगर हम किसी से न मिलना चाहें तो उसे इस दुनिया से ही उठा देते हैं। बस खीरी पहुंच जाता है उस लड़के के पास। उसे खीरी को देखते ही याद आ जाता है कि इसी ने मेरे ऊपर अटैक किया था। वो डर के भागने लगता है। खीरी उसे रोकने की कोशिश करता है और इसी बीच में वो सीढ़ी से नीचे गिर जाता है और वो मर जाता है। खीरी वहाँ से भाग निकलता है। निका को पता चलता है उसका दोस्त मर गया। इधर स्काई की मॉम पहुँचती है स्काई के पास। वो उसे निका और खीरी की मैरिज रोकने के लिए कहती हैं और कहती हैं ये एक माँ का रिक्वेस्ट है। स्काई कहता है वो माँ जिनका सिर्फ एक ही बेटा सब कुछ है। उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें मुझसे जितना हेट करना है करो, लेकिन खीरी के लिए सिंपैथी रखो, तुम्हें बदले में जो भी चाहिए वो मैं करूंगी। स्काई कहता है क्या आप मुझे वो स्माइल और ममता दे सकती हैं, दुनिया के सामने ये कह सकती हैं कि मैं आपका बेटा हूँ। उसकी मॉम कहती है कि अगर तुम यही चाहते हो तो मैं खीरी के लिए ये करने के लिए तैयार हूँ। तुम्हें अपने भाई की खुशियों के लिए खुद का सेक्रीफाइस करना इतना मुश्किल हो रहा है। अगर तुम्हारे अंदर बड़े भाई होने की जरा सी भी फीलिंग है तो ये शादी मत होने देना। आगे खीरी भी आता है स्काई के पास और वो उससे झूठ बोलता है कि निका ने कहा है कि तुम उससे दूर रहो। स्काई कहता है कि निका कभी ऐसी बात नहीं कह सकती है। स्काई एक बार फिर से खीरी को समझाने की कोशिश करता है कि निका के स्टेप डैड सिर्फ अपना फायदा ही देखने वाले हैं और वो अपनी मॉम की ही वजह से सही उनका साथ छोड़ दे। खीरी उसको पंच पे पंच मारता है और स्काई चुपचाप सह लेता है। ये सब इसरी देखती है और उसके बाद इसरी पहुंच जाती है खीरी के पास उसे मारने के लिए, लेकिन स्काई पहुंचकर खीरी को बचा लेता है। वो इसरी के ऊपर गुस्सा होता है कि तुमने ये क्यों किया और उसे जॉब से निकाल देता है। मौका मिलते ही खीरी वहां से रफू चक्कर हो जाता है और निका के पास शरण लेता है और बताता है कि स्काई के लोगों ने उसके ऊपर अटैक किया था। स्काई जब वहां पहुंचता है तो निका की मॉम कहती है कि हमारे घर में बुरे लोग नहीं आ सकते हैं। तो स्काई कहता है जो आपकी बेटी के बगल में बैठा है उसका क्या। स्काई निका से कहता है कि मुझे पता है तुम मुझसे प्यार करती हो और इसीलिए तुम दोनों का ये शादी करना गलत है और तुम दोनों जब खुद इस गलत काम को करने से खुद को नहीं रोकोगे तो ये मेरा फर्ज है कि मैं ऐसा करने से तुम लोगों को रोकूं। निका अपसेट होती है। इधर खीरी की मॉम, निका की मॉम, उसके डैड, खीरी, निका सबसे जाकर मिलती हैं और उनसे कहती हैं कि ये मैरिज नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो किसी से सच्चाई नहीं बताती हैं कि वो दोनों भाई बहन हैं। तो जाहिर सी बात है कोई भी उनको भाव नहीं देता है और न ही उनकी बात मानता है। इधर निका के स्टेप डैड निका और खीरी के ऊपर अपना सिकंजा कसे रहते हैं। तो आगे निका अपना वेडिंग ड्रेस ट्राई करती है और स्काई वहाँ आता है। तो फ्रेंड्स इसका लास्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।